जय हिंद साथियों, आज जो हम लोग करने वाले हैं computer dose का सत्रह पॉइंट ज़ीरो करने वाले हैं। इससे पहले सारे पार्ट अगर आपने देख लिया है तो आप अपने एग्जाम में पांच के पांच क्वेश्चन करके जरूर आ जाओगे। साथ साथ में जो हमारा ई बुक है computer का, जिसमें कि आठ सौ क्वेश्चन जो हैं वन लाइनर है, वो भी आप ले लीजिएगा। ये दोनों चीज कर लीजिएगा तो आपके एग्जाम में सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। साथ साथ में आज जो मैंने बीस क्वेश्चन लाया है आपके लिए, इसमें से ज्यादातर क्वेश्चन जो है आप एग्जाम में पूछ लिए गए हैं। तो एक एक क्वेश्चन आप लोग देखिएगा और लास्ट में मुझे बताइएगा कि कितना क्वेश्चन आपने इसमें से सही करा है। साथ साथ में आज आप लोगों के लिए एक ऑफर है। अभी आप देख सकते हैं कि पैंतालीस सेट का क्वेश्चन पेपर, computer का ई बुक और इंग्लिश का ई बुक जो है आज के लिए मात्र एक सौ निन्यानवे में आपको मिल जाएगा। साथ साथ में इंग्लिश का वीडियो कोर्स जो है आज मात्र पाँच सौ मिल जाएगा, जो कि पहले नौ सौ निन्यानवे का था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने में ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है। देखिए आप एग्जाम में इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस से एक क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाता है, तो आपके अलग अलग टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो आपका आंसर यहाँ पर है, अब देखिए यहाँ पर कीबोर्ड क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, माउस भी एक इनपुट डिवाइस है, प्रिंटर जो है ये आपके आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। इसीलिए आपको यहाँ कह रहा था कि कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है, तो यहाँ पर आपका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जो कि हो जाएगा प्रिंटर, क्योंकि प्रिंटर प्रिंटर जो है एक आपका आउटपुट डिवाइस है। ऐसे ही आगे क्वेश्चन जो है आपके सामने में ये है कि रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, यानी कि रैम आर ए एम का जो होता है फुल फॉर्म वो क्या होता है आपके कंप्यूटर के लैंग्वेज में, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपके सामने में जो ऑप्शंस हैं उनमें से देख लीजिए और अपना आंसर को हंड्रेड परसेंट यहाँ पर मैच करवाइए, क्योंकि देखिए आप एग्जाम में जो बीस मार्क के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो बहुत ज्यादा आपको हेल्पफुल होता है आपके मेरिट में। अगर कंप्यूटर में भी मार्क नहीं ला पाओगे तो समझ लीजिए आप मेरिट में नहीं आ पाओगे, इसीलिए एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, जो कि है रैंडम एक्सेस मेमोरी है। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है। अब आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को कि सी पी यू का फुल फॉर्म क्या होता है। सी पी यू का फुल फॉर्म सी पी यू का फुल फॉर्म क्या होता है, तो यहाँ पर आपके सामने जो ऑप्शंस हैं उनसे देखिए और आपका आंसर क्या होगा आप यहाँ पर अपने आंसर से मैच कर लीजिए। और जो क्वेश्चन पता नहीं है तो अभी आप लोग क्या कर दीजिए, अभी आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहिए और बाद में इसका आप लोग नोट बना लीजिएगा।
तो यहाँ जो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जो हो जाएगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका यहाँ पर आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन को फिर से देखिए आप लोग। अगला जो क्वेश्चन आपके सामने में ये है कि विंडोज में फाइल नेम में अधिकतम कितने वर्णों की अनुमति अनुमति होती है। देखिए what is the maximum number of characters allowed in a file name in window. Window में मैक्सिमम फाइल का जो कैरेक्टर होता है, फाइल नेम का जो कैरेक्टर होता है वो कितने आ, होता है। तो यहाँ पर आपके सामने जो ऑप्शन दिया गया है उनको देख लीजिए और यहाँ जो है आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए है जो कि है दो सौ छप्पन है, ऑप्शन नंबर ए। देखिए ये सब क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो नोट बना के रिवीजन जरूर करिएगा। देखिए पांच क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन हो सकता है ऐसे क्वेश्चन आ जाए जो आपको पता नहीं है, तो चार मार्क आपके कम हो जाते हैं। अब आगे आ जाइए, अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क का प्रकार नहीं है। एक कंप्यूटर नेटवर्क नेटवर्क से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाते हैं। देखिए जो जो मैं टॉपिक बता रहा हूं उस टॉपिक की आप थ्योरी एक बार देख लीजिएगा। देखिए नेटवर्क नेटवर्क का सारे क्वेश्चन आपका है, इसमें से कौन सा है जो एक नेटवर्क नहीं है। देखिए लोकल एरिया नेटवर्क होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है, रिमोट एरिया नेटवर्क नहीं होता है। बात बाकी है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होता है, इसे कि एम ए एन कहा जाता है। इसीलिए यहाँ पर जो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, जो कि लोकल एरिया नेटवर्क नहीं होता है। इसीलिए यहाँ पर कौन सा नेटवर्क का प्रकार नहीं है ये आपसे पूछा गया था, इसीलिए आपका आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी है। क्लियर। अब आगे बढ़ जाइए, अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। यहाँ वाला क्वेश्चन क्या है कि विंडोज में टेक्स्ट पेस्ट करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है। विंडोज में टेक्स्ट को पेस्ट करने की शॉर्टकट कुंजी है वो क्या है, शॉर्टकट कीज क्या है। तो यहाँ पर आपके सामने में चार शॉर्टकट कीज का दिया गया है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर सी में कंट्रोल प्लस we जो है आपका यहाँ पर आंसर हो जाता है। क्लियर है। अब अगले क्वेश्चन को भी देख लीजिए, कहीं जाना नहीं है, क्लास को लास्ट तक जरूर देखना है आप लोगों को। क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा सेकेंडरी स्टोरेज का उदाहरण नहीं है। सेकेंडरी स्टोरेज का उदाहरण कौन सा नहीं है, यहाँ पर देख लीजिए आपका आंसर क्या है, hard disk drive, U S B flash drive, C D ROM और रैम। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी में जो कि रैम जो है एक आपका यहाँ पर प्राइमरी स्टोरेज है। क्या है, प्राइमरी स्टोरेज है। अगर आपका कंप्यूटर कितना भी वीक हो, अगर आपने मेरा सारा क्लास देखा होगा और ई बुक पढ़ा होगा जो कि पचास रुपए का है, जिसमें कि आठ सौ क्वेश्चन है, आप इस ऐसे ऐसे क्वेश्चन को देखते ही उड़ा देंगे आप लोग। वैसे इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। बस क्वेश्चन को गौर से देखना आप लोगों को हो, को है। अब अगला क्वेश्चन को देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब ब्राउजर है। देखिए वेब ब्राउजर कौन सा है, अब यहाँ पर देख लीजिए ऑप्शन जो दिए गए हैं चार के Microsoft Word, Microsoft Excel, Mozilla Firefox और एडोब फोटोशॉप। तो यहाँ पर देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी में क्या दिया गया है, मोजिला फायरफॉक्स। ये एक क्या है, वेब ब्राउजर है। क्या एक वेब ब्राउजर है।
इसीलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। अगले क्वेश्चन में क्या दिया गया है यहाँ पर, क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि ओ एस नहीं है, ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। यहाँ विंडोज, लिनक्स, मैक ओ एस और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में से जो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर डी है, जो हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। क्लियर है, ऑप्शन नंबर डी है आपका यहाँ पर आंसर। क्लियर। अब आगे आ जाइए, अगले क्वेश्चन को देख लीजिए यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन से कंप्यूटर वायरस का प्रकार नहीं है। देखिए अगर ये क्वेश्चन आप कर लेते हैं, समझ लीजिए कि आपका थ्योरी कहीं ना कहीं आपका और बच्चों से थोड़ा सा अच्छा है, क्योंकि ऐसे ऐसे क्वेश्चन नॉर्मल क्या बच्चे नहीं कर पाते हैं, इसीलिए एक एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए जरूरी है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आपका ये था कि कंप्यूटर वायरस नहीं है। अब देखिए ट्रोजन हॉर्स, वॉर्म, एडवेयर और स्पाईवेयर, इनमें से जो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी में क्या है, एडवेयर दिया गया है। ये आपका एक वायरस नहीं है, ये क्या है आपका, ये एड दिखाने वाला सिस्टम है, सॉफ्टवेयर आपका है एडवेयर। क्लियर है, इसलिए इसका वायरस से कोई मतलब नहीं है, इसीलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सी हो जाएगा, जो कि एक वायरस नहीं है। क्लियर। अब अगले क्वेश्चन को भी देख लीजिए, यहाँ पर क्या है कि मोडेम का कार्य क्या है। देखिए अभी जो तीन चार एग्जाम हुए हैं, पांच एग्जाम हुए हैं, उसमें मोडेम जो है बहुत ही ट्रेंड रहा है। तो यहाँ पर मोडेम मोडेम से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं कई बार, और आगे जो है और भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे मोडेम में क्वेश्चन। तो एक एक क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूँ आपको एक एक क्वेश्चन पता होना चाहिए। अब क्वेश्चन ये है आपका मोडेम क्या कार्य क्या है, तो मैं इसका डायरेक्टली आंसर बता दे रहा हूँ। यहाँ पर इसका जो कार्य होता है to convert digital signals to analogue signals, यानी कि डिजिटल सिग्नल को ये एनालॉग सिग्नल में बदलता है, यही इसका मुख्य कार्य है। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका यहाँ पर बिल्कुल आपका आंसर करेक्ट हो जाता है। अगले क्वेश्चन को फिर से देखिए आप लोग, अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेज के लिए डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या होता है। देखिए फाइल एक्सटेंशन के बाद में आपने पढ़ा ही होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि वर्ड के लिए, एम एस वर्ड के लिए जो आपका एक्सटेंशन है वो डॉट डी ओ एक्स है। क्या है, dot D O C X है। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर पुराने जो वर्जन थे जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वर्ड जो दो हज़ार तीन थे उसमें क्या डॉट डी ओ सी लगता था, लेकिन जितने भी अब उसके बाद वर्जन आ रहे हैं सब में एक्सटेंशन में dot D O C X लगा होता है, इसीलिए आपका आंसर जो है ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अब अगले क्वेश्चन को देख लीजिए, यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट में पंक्तियों की अधिकतम संख्या कितनी होती है। पंक्तियों यानी कह सकते हैं कि रो की। What is the maximum number of rows in a Microsoft worksheet. तो देखिए ये क्वेश्चन जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन को आप लोग जरूर करिएगा यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर रॉ जो यहाँ पर है एक लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर, एक लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर जो है आपका यहाँ पर आंसर है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में आपके इतने ज्यादा इतना आपका रोज होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर यहाँ पर है। साथ साथ में आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा इसमें कॉलम कितने होते हैं, इसमें कॉलम कितने होते हैं, आप मुझे कमेंट करके ये आप लोगों को बताना है। अगर नहीं पता है आप लोगों को तो सर्च करके भी आप लोग कमेंट करना है ताकि आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन याद हो जाए पूरी तरीके से। ठीक है, अब आगे आ जाइए, अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर मॉनिटर का प्रकार नहीं है, कंप्यूटर मॉनिटर का टाइप नहीं है, L C D, C R T, L E D और डी एस एल। अब देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में जो दिया गया है डी एस एल, वही आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए डी एस एल जो है कोई मॉनिटर का टाइप नहीं है। बाद में एक एल सी डी होता है, सी आर टी होता है, एल ई डी होता है, लेकिन डी एस एल नहीं होता है। वैसे कमेंट करके आप मुझे बताएंगे कंप्यूटर लैंग्वेज में डी एस एल का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए आप लोगों को जितना मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ ना, सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब आगे आ जाइए, अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया आपके सामने में कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर प्रिंटर का प्रकार नहीं है। अब कौन सा प्रिंटर का प्रकार नहीं है, आप देख सकते हैं ऑप्शन में क्या दिया गया है, laser printer, inkjet printer, dot matrix printer और यू एस बी प्रिंटर। ये सभी आप जब ऑप्शन पढ़ेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी पर आ जाइए जो कि दिया गया यू एस बी प्रिंटर। ये आपका प्रिंटर अभी तक एग्जिस्ट नहीं करता है, ये प्रिंटर नहीं है, इसीलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि एक प्रिंटर का प्रकार नहीं है। ऑप्शन नंबर डी है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन को फिर से देखिए, क्लास में बिल्कुल बोर नहीं होना है। साथ साथ में आप oneplus defence academy का एप्लीकेशन भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ऑप्शन अब देखिए आपके सामने में क्या क्वेश्चन है कि एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या है, एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन गौर से देखिएगा, थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक होने की वजह से आप ऑप्शन गलत लगा देंगे। वैसे मैं इसका डायरेक्टली आंसर बता रहा हूँ, ऑप्शन नंबर ए है कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो है आपका यहाँ पर आंसर हो जाता है, और आपका आंसर भी यही क्वेश्चन आना चाहिए, यही ऑप्शन आना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन को देख लीजिए, यहाँ पर क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रोग्रामिंग भाषा है, programming language. Programming programming language के लिए आपके सामने ऑप्शन दिया गया आपके लिए क्या दिया गया है कि C plus plus, H T M L, S Q L या फिर ये सभी। अब यहाँ पर जब पढ़ते हैं हम लोग तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में, तो देखिए C plus plus, H T M L और एस क्यू एल क्या है, ये सारे आपके प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसीलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका डी जो हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर यहाँ पर हो जाता है। अब आगे बढ़ जाइए, अगले क्वेश्चन को देख लीजिए। यहाँ पर अगला क्वेश्चन में क्या दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का प्रकार नहीं है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का प्रकार नहीं है, operating system, application software, system software और कीबोर्ड सॉफ्टवेयर। अब यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कि सॉफ्टवेयर का जो टाइप है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम भी एक आपका आपका सॉफ्टवेयर ही है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी है, सिस्टम सॉफ्टवेयर भी है, लेकिन कीबोर्ड सॉफ्टवेयर आपको कहीं देखने के लिए नहीं पढ़ा होगा, आपने कहीं नहीं पढ़ा होगा, इसीलिए आपका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी है जो आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन फिर से देख लीजिए, यहाँ पर क्या दिया गया है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में डॉक्यूमेंट को सेव करने की शॉर्टकट कुंजी क्या है। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए कि आपका यहाँ पर आंसर क्या है। ऑप्शन नंबर आपका डी जो है सी टी आर एल यानी कंट्रोल प्लस एस जो है ये डॉक्यूमेंट इससे सेव किया जाता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर या एक्सेल के अंदर, या फिर जो जनरली आपका है सेव करने का जो शॉर्टकट है विंडो में कंट्रोल प्लस एस है। क्लियर है। अगले क्वेश्चन को देख लीजिए, आपका क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर पोर्ट का प्रकार नहीं है। अब देखिए कंप्यूटर पोर्ट का कंप्यूटर पोर्ट का प्रकार नहीं है, कौन सा नहीं है यहाँ पर। देखिए U S B, H D M I, S D V D और इथरनेट। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ऑप्शन नंबर डी में जो दिया गया है क्या दिया गया है आपका सी में कि डीवीडी। डीवीडी क्या है आपका एक सॉफ्टवेयर का, माफ कीजिएगा कंप्यूटर पोर्ट का प्रकार नहीं है। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर है। तो अभी मैंने बीस क्वेश्चन करवाया है, तो बीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके राइट हुए हैं आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि आप लोग को मैं एनालाइज कर सकूं और कितना मुझे करवाना है वो मैं आप जान सकूं। ठीक है, इसलिए कमेंट हर बच्चों का आना चाहिए कि आपने कितना क्वेश्चन सही सही करा है। साथ साथ में अभी जो देख रहे हैं कि इंग्लिश का जो क्लास है जो नौ सौ निन्यानवे का है, मात्र अभी फाइव हंड्रेड में क्लास मिल रहा है आपको। बाद बाकी जो आप देख रहे हैं पैंतालीस का ई बुक, अग्निवीर का क्लास का इंग्लिश ई बुक, कंप्यूटर का ई बुक जो देख रहे हैं आप लोग सभी जो है आपका टोटल मिलाकर देखेंगे तो तीन सौ साठ के आसपास हो रहा है, लेकिन आज जो है मात्र आपको एक सौ निन्यानवे मिल जाएंगे, सारे चीज मिल जाएंगे। पेमेंट करने के लिए आप इस पर या इस पर पेमेंट कर सकते हैं। साथ साथ में आप जल्दी कर लीजिए, बस ये आज के लिए ऑफर है, बस आज के लिए है। तो अपने दोस्तों के बता दीजिए, इसका भी क्लास एग्जाम आने वाला है एक दो महीने तीन महीने के बाद, उसको भी इसी में आपको मिल जाएगा। इसलिए टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करें और जल्दी जल्दी क्लास को ज्वाइन करें। और oneplus defence academy का जो भी क्लासेस आ रहे हैं सभी क्लासेस को आप देखिए और लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो अभी के लिए इतना ही नहीं दीजिए, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए सभी से एक बार फिर से जय हिंद, जय भारत।